अस्सलाम वालेकुम, welcome to GFXMentor। मैं आपका टीचर इमरान और हाँ, आज से शुरू हो रहा है premiere. Alright, welcome back. So जैसे आप लोगों को पता है, बहुत बेसब्री से आप लोग इंतज़ार भी कर रहे थे कि premiere शुरू करा दें, premiere शुरू करा दें। लेकिन पहले उससे पहले कुछ बातें मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा कि premiere क्यों यूज़ होता है, कौन कौन यूज़ कर सकता है, ये भी एक बहुत बड़ा इशू है। तो फर्स्ट थिंग, premiere यूज़ होता है यानी Adobe Premiere Pro CC, अब आगे जो भी वर्जन लगा दें, बेसिकली video editing के लिए जो सॉफ्टवेयर है adobe का वो है Adobe Premiere Pro. Now Premiere Pro में video edit ना, पहले तो इससे पहले थोड़ा सा ये समझाना ज़रूरी है कि video edit क्यों करना है। सो, मिसाल के तौर पर जैसे अभी आप इस वक्त ये मेरी वीडियो देख रहे हैं, इस दौरान मैंने काफ़ी सारी गलतियां भी की होंगी, लेकिन आप लोगों को वो गलतियां नहीं दिखेंगी। तो डेफिनेटली हम जो आ, बहुत बेसिक सी एडिटिंग है वो ये होती है कि हम आ, पूरी वीडियो शूट कर लें, गलतियां भी कर लें और बाद में से गलतियां उसमें से हटा के और अच्छे वाले पार्ट सब जोड़ के आपको हम प्रेजेंट कर लेते हैं। आपको पता भी नहीं चलता कि पीछे हमने कितनी गलतियां की हैं, कितनी मरतबा मैं खांसी कर रहा हूँ, कितनी मरतबा हो सकता है बीच में उठ के मैं पानी पीने चला गया, एंड सो ऑन। नाउ ये तो सिर्फ एक इस तरह की वीडियो है जो कि एक जगह पर ही शूट हो रही है, कैमरा मेरा फिक्स्ड है। लेकिन अगर आप फिल्म्स देखें, मूवीज़ देखें, तो उसमें भी क्या होता है कि सीन्स जो हैं शूट किए जाते हैं। uh, कई बार ऐसा होता है कि आप जो फिल्म में बहुत बाद में सीन देख रहे हैं वो बहुत पहले शूट हो गया हो, और जो सबसे पहले देखा है वो बाद में शूट हुआ हो। जस्ट लाइक अभी एक आमिर ख़ान की एक मूवी थी uh, दंगल, जिसमें आमिर ख़ान ने वेट अपना इंक्रीज़ किया था ताकि वो मूवी के बाद के सीन शूट कर लें, और उसके बाद वेट लूज़ किया था। एंड उसमें उस यानी वेट लूज़ करने के बाद जो है मूवी के स्टार्टिंग के सीन्स शूट हुए थे। सो, ये चीज़ें अब आप लोगों को समझ में आ रही होंगी कि video editing का पर्पस क्या है। हम कभी भी कोई सा भी टुकड़ा कहीं से भी उठा करके जोड़ देते हैं, कहीं से साउंड जोड़ देते हैं, कई बार हम इमेजेस लगा देते हैं, और आपके सामने जो एक फाइनल जो प्रोडक्ट आती है वो एक होती है मूवी या एक वीडियो। सो नाउ अगली जो मेरी क्लास होगी उसमें मैं कुछ टेक्निकल डिटेल्स आप लोगों को समझाऊंगा कि वीडियो के कौन-कौन से एस्पेक्ट रेशोज़ हैं या वीडियो की क्या-क्या रेजोल्यूशंस हैं। जैसे एक स्टैंडर्ड डेफिनेशन होती है, एक हाई डेफिनेशन होती है, एक फिर एक फुल एचडी होती है, फिर फोर के होती है। ये सारी डिटेल्स वगैरह मैं आज की क्लास में नहीं, मैं अगली क्लास में आप लोगों को बहुत डिटेल में समझाने वाला हूँ, ताकि आप लोगों को समझ में आना शुरू हो जाए कि अब आपका किन चीज़ों से वास्ता पड़ रहा है। आज की क्लास में जो सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ है वो ये है कि आप लोग क्या video editing आपके लिए ज़रूरी है कि नहीं। नंबर वन, देखें, कई सारे लोगों को बहुत ज़्यादा क्रेज़ था कि जी आप premiere पढ़ाएं। मुझे ये समझ में नहीं आता कि हर एक को premiere की ज़रूरत पड़ी क्यों। अगर तो आप video editing करने के बाद किसी प्रोडक्शन हाउस में जॉब के लिए जा रहे हैं, समझ में आता है। अगर आप video editing सीखने के बाद अपना यूट्यूब चैनल स्टार्ट करना चाह रहे हैं या आप अपनी ख़ुद छोटी मोटी शॉर्ट फिल्म्स बनाना चाह रहे हैं, फिर समझ में आता है। लेकिन अगर आप सिर्फ इसलिए सीखना चाह रहे हैं कि premiere का ट्रेंड चला हुआ है तो बेकार है, ऑनेस्टली बेकार है। आ, ये सोचें कि कितनी मर्तबा आप फिल्म्स बनाते हैं, कितनी मर्तबा आप मूवीज़ बनाते हैं, या अगर आप अपनी घर की घरेलू कोई पार्टी है, किसी आपके बच्चे की या आपके छोटे भाई बहन की बर्थडे है, आ, या कोई घर का कोई ख़ास इवेंट है, उसकी आपने एक वीडियो बनाई, उसको एडिट करके Facebook पे डालना चाह रहे हैं या अपने फैमिली के फैमिली मेम्बर्स या फ्रेंड्स के साथ शेयर करना चाह रहे हैं, that's totally a different thing. But उसके लिए पूरा premiere सीखना मैं समझता हूँ कि थोड़ा सा ओवरकिल है। ओवरकिल से मुराद कुछ ज़्यादा ही हो जाएगा इस इन चीज़ों के लिए जो है, लाइक अगर आपको फैमिली videos और हल्की फुल्की video editing करनी है तो उसके लिए मैं सजेस्ट करूँगा कि विंडोज़ मूवी मेकर है या फिल्मोरा है, ये इस तरह के बहुत यूज़र फ्रेंडली, बहुत आसान से सॉफ्टवेयर्स मौजूद हैं। नाउ अब आ जाएं कि अगर आप बाकायदा इसको एडिटिंग को अपने प्रोफेशन के तौर पर यूज़ करना चाह रहे हैं। एक और चीज़, मैं यहाँ पर प्रोफेशन की जब बात आई है तो कई सारे लोग ये समझते हैं कि एडिटिंग सीखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है क्योंकि आपने Graphic Designing सीखी है। ऐसा कोई ज़रूरी नहीं है, बिकॉज हर फील्ड अलग अलग होती है। एक बंदे में तमाम तर काबिलियत होना अजीब सी बात लगती है। मैं आपको एक सीधी सीधी बात बताऊं, बहुत पहले जब मैंने अपना सीवी बनाया था, बहुत पहले, और मैं नया नया इस फील्ड में आया था और मैंने सब कुछ सीख लिया था और मैंने अपने सीवी में सब कुछ डाल दिया था। मतलब मैं ग्राफिक डिज़ाइनर भी था, मैं वेब डिज़ाइनर भी था, मैं वीडियो एडिटर भी था, मैं <laughs> मोशन ग्राफिक डिज़ाइनर भी था, मैं हल्की फुल्की एनिमेशंस भी कर देता था, मैं फ्लैश की स्क्रिप्टिंग भी करता था। तो वो सब कुछ मैंने अपने सीवी में लिखा हुआ था। और एक जगह मैंने जब जॉब के लिए अप्लाई किया तो उन्होंने मुझे कहा कि भाई आ, हमें जैक ऑफ ऑल ट्रेड्स नहीं चाहिए, हमें मास्टर ऑफ वन चाहिए। सो बेसिकली ये बहुत मशहूर सी कहावत है कि jack of all trades master of none. None से मुराद कुछ भी नहीं, मतलब अगर कोई बंदा हर चीज़ में थोड़ा बहुत जानता है तो वो मास्टर किसी भी चीज़ का नहीं होगा। मैं आप लोगों को सबको सजेस्ट करूँगा कोई एक फील्ड में आपने मास्टर बनना है ताकि आपकी उस फील्ड में डिमांड बढ़े। अगर आपको हर चीज़ थोड़ी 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 सी आती है ना, फ्यूचर नहीं है। किसी एक चीज़ को पकड़ के चीते बन जाओ, मज़ा आ जाएगा, सही है। एंड फिर आपकी डिमांड होगी। फॉर एग्जांपल एक बंदा है, लेट्स से अली, अगर उसको video editing बेहतरीन आती है लेकिन उसको ग्राफिक डिज़ाइनिंग नहीं आती है, राइट, उसको थोड़ा बहुत illustrator Photoshop थोड़ा बहुत चलाना आता है, लेकिन वीडियो एडिटर वो बेस्ट है, उसकी डिमांड ही अलग होगी। लेकिन एक और बंदा है इमरान, ठीक है, उसको हर चीज़ आती है लेकिन थोड़ी थोड़ी आती है, एंड उसको अगर बंदा कोई हायर करेगा तो वो ये सोचेगा कि यार ये बंदा आ, ऐसी जॉब के लिए रखा जा सकता है कि फॉर एग्जांपल हमने ऑफिस में तो रख दिया, अब अगर कोई ग्राफिक डिज़ाइनर नहीं आया तो यार ये उसके थोड़े बहुत काम परफॉर्म कर लेगा, अगर वीडियो एडिटर नहीं आया, छुट्टी पर है, तो ये उसके थोड़े बहुत काम परफॉर्म कर लेगा। लेकिन एक दिल में डर भी रहेगा कि पता नहीं कितना अच्छा करेगा या बुरा करेगा। तो एक चीज़ हमेशा याद रखें कि please be a master of one rather than being a jack of all. मतलब आप हर चीज़ में एक्सपर्ट नहीं बन सकते। It's I mean it takes a life time, यानी कि एक पूरी ज़िंदगी लग जाती है किसी एक फील्ड में एक्सपर्ट बनने के लिए। सो मैं आप लोगों को सजेस्ट ये करूँगा, अभी आप सीखें, अभी आप लोग जब सीख रहे हैं मैं सबको सिखाऊंगा, और आ, सबको सिखाने का मतलब ये है कि इसके बाद जब आप इंडस्ट्री में घुसना चाहेंगे तो उस वक्त आप अपने पास डिसीजन ले सकेंगे कि यार आ, हमें वीडियो एडिटर बनना है या ग्राफिक डिज़ाइनर बनना है या व्हाटएवर जो भी आपको बनना है। सो फर्स्ट थिंग आज जो मैं आप लोगों को बताने लगा हूँ वो ये है कि premiere चलाने के लिए आपको कंप्यूटर कैसा चाहिए, premiere का interface कैसा है, and so on. So first thing, computer की रिक्वायरमेंट मैं हमेशा से कहता आया हूँ कि कोई बेसिक रिक्वायरमेंट अगर आपको देखनी हो तो किसी भी लाइक जैसे adobe की साइट पर जाएं और premiere की मिनिमम रिक्वायरमेंट आपके सामने लिखी हुई आ जाएगी, ठीक है। आ, मैं रिकमेंड ये करता हूँ कि एटलीस्ट एट जी बी रैम आपके पास हो, ठीक है। एंड ऑफ कोर्स प्रोसेसर जितना अच्छा होगा उतना अच्छा आपके काम में आएगा। अगर आपके पास ग्राफिक कार्ड नहीं लगा हुआ तो आपको थोड़ा सा प्रीव्यूज़ में प्रॉब्लम आएगा, लेकिन ग्राफिक कार्ड भी अगर अच्छा वाला लगा हो तो सही है, तो अच्छा रिजल्ट आएगा। एंड अगर आपके पास ग्राफिक कार्ड लगा हुआ है अच्छे वाला, मतलब उसके क्यूडा कोर्स, लाइक मैं आपको बताऊं, मुझे नहीं आइडिया कि एक तो एनवीडिया का होता है और एक एएमडी का होता है ग्राफिक कार्ड, जो मोस्ट प्रोसेस जो मोस्ट कॉमनली चिप्स हैं एनवीडिया के क्यूडा कोर्स होते हैं, और वो बहुत ज़्यादा हेल्प करते हैं premiere में आपकी प्रीव्यूज़ के लिए, और वो रेंडरिंग में भी आपको सपोर्ट दे रहा होता है। नाउ रेंडरिंग क्या है, ये क्यूडा कोर्स क्या है, ये अभी आप लोगों को सब थोड़ा थोड़ा सा जब आप अपने इंस्टॉल करेंगे तो उसमें डेफिनेटली आप लोगों को आइडिया होता जाएगा।
आ, मैं जो यहाँ पर अपना सिस्टम यूज़ कर रहा हूँ, मेरा कोर आई सेवन है, सेवन जनरेशन है, सिक्सटीन जी बी रैम लगी हुई है और एनवीडिया ten fifty T I card है। सो ये मैं इसलिए बता रहा हूँ कि मेरे पास जो परफॉर्मेंस आप लोगों को शायद दिखेगी, हो सकता है वो बहुतों से बहुत बुरी हो, लेकिन आ, मेरा काम निकल आता है। मैं अपनी तमाम तर videos इसी पर एडिट कर रहा हूँ और बेहतरीन रिज़ल्ट आ रहा होता है, रेंडरिंग टाइम भी अच्छा है। सो, अब ये चीज़ें बार बार कंटिन्यूसली जो लोग पूछ रहे होते हैं कि कौन सी मशीन लें क्या लें, आ, मैं सिर्फ ये कहूँगा जितना गुड़ डालते हैं उतना मीठा होता है, और गुड़ डालने के लिए आपकी जेब में पैसे होने चाहिए <laughs> और बजट अगर आपका बहुत लो है तो यार एटलीस्ट जो है उस पर स्टार्ट कर लो, ठीक है। बार बार आप किसी से भी पूछोगे कि यार कौन सी मशीन लूँ, आपको अगर कोई ये सजेस्ट करता है कि यार तीन चार लाख वाली कोई कंप्यूटर ले लें, आ, हर एक के बस की बात नहीं हो, फिर आप क्या करोगे? फिर आप क्या तीन चार लाख रुपए कहीं से मांगोगे और लोगे और फिर पता चला कि आपका इंटरेस्ट ही नहीं बन रहा तो पैसे ज़ाया हो जाएंगे। मैं सजेस्ट ये करूँगा कि आपके पास जो कंप्यूटर है उसके ऊपर इंस्टॉल करें और चला के देखें। हाँ, एक बहुत इंपॉर्टेंट सी बात, एटलीस्ट आपके पास जो रेजोल्यूशन है वो थोड़ी सी अच्छी होनी चाहिए, because premiere जो है वो काफ़ी बड़ी जगह घेर रहा होता है। मेरी भी जो अब आप लोग videos देखेंगे उसमें आ, हो सकता है मेरा फेस वीडियो जो है मुझे लगाने की उसकी जगह नहीं मिल रही अभी तक, कि मैंने अभी तक डिसाइड नहीं किया कि मैं अपनी फेस वीडियो लगाऊंगा premiere की videos में कि नहीं, because it it requires quite big space, बहुत ज़्यादा स्पेस चाहिए होती है स्क्रीन पे, क्योंकि बहुत सारे पैनल्स हैं और बहुत सारी चीज़ें हैं। मैं ये सारी चीज़ें बता के डरा नहीं रहा हूँ, सही है। सो let's start. मैं आप लोगों को सबसे पहले तो interface दिखाना चाह रहा हूँ कि premiere का interface कैसा है और उसमें हम क्या-क्या काम कर सकते हैं और कौन सी चीज़ कहाँ रखी हुई है। ऑलराइट, सो यहाँ अगर आप देखें, जैसे आप premiere स्टार्ट करते हैं तो आपके पास ये एक विंडो आ रही होती है जिसमें स्टार्ट लिखा हुआ है, है ना। और इसमें आपके पास यहाँ पर ये देख रहे हैं तो ये कुछ प्रोजेक्ट्स हैं जिन पर मैं ऑलरेडी काम कर रहा था, सही है। जैसे कि अभी अगर आप देखें तो जो लास्ट एक आइसोमेट्रिक वाली क्लास थी वो ये रही, एंड वॉच एंड इसके अलावा बहुत सारी चीज़ें हैं। नाउ इन सबको छोड़ के अगर आप एक न्यू प्रोजेक्ट स्टार्ट करना चाह रहे हैं, प्रोजेक्ट क्या होता है? प्रोजेक्ट आप जो भी एक वीडियो बनाने वाले होते हैं हमेशा कंसिडर करें कि वो एक पूरा प्रोजेक्ट है, बिकॉज एक प्रोजेक्ट प्रोजेक्ट को प्रोजेक्ट हम इसलिए कह रहे हैं कि उस एक वीडियो में कोई एक चीज़ नहीं डलेगी। हो सकता है उसमें कुछ दो तीन तरह की वीडियो सोर्सेज हों, म्यूज़िक्स हों, ऑडियो हो, वॉइस ओवर्स हों, और समटाइम्स हम इमेजेस भी यूज़ कर रहे होते हैं। सो इस तरह से दैट्स वाई हम उसको पूरा एक प्रोजेक्ट कहते हैं, और जब वो कंप्लीट हो जाती है तो उसके रिजल्ट में हमारे पास एक वीडियो आ जाती है। नाउ लेट्स स्टार्ट. मैं यहाँ से एक न्यू प्रोजेक्ट ले रहा हूँ, सही है। जैसे आप न्यू प्रोजेक्ट लेते हैं आपके सामने ये एक न्यू प्रोजेक्ट की विंडो आ जाती है। आपने इसका नाम दे देना है सबसे पहले तो। नाम से मुराद मतलब वही आपका फाइल नेम ही होगा ये प्रोजेक्ट का, और इसको आपने सिंपली ये करना है, जैसे फॉर एग्जांपल मैंने यहाँ पर नाम दे दिया क्लास वन ओके, एंड यहाँ से आप लोकेशन बताएंगे कि कहाँ सेव होगा ये प्रोजेक्ट। सो ब्राउज करें एंड आप सिंपली बता दें, जैसे मैं यहाँ gfxm विड्स का एक फोल्डर है, मैं यहाँ पर एक न्यू फोल्डर बना रहा हूँ premiere क्लासेस, मैं अब अपनी यहाँ पर सेव किया करूँगा, ठीक है। सेलेक्ट, premiere क्लासेस का फोल्डर आपने सेलेक्ट कर लिया, दैट्स इट। आपको सिर्फ फोल्डर सेलेक्ट करना है और डन। अब ये फाइल आपकी जो ये क्लास वन के नाम से इसी फोल्डर में सेव हो रही होगी। नीचे अगर आ जाएं तो आपके पास जनरल कुछ ऑप्शंस दिए हुए हैं, वीडियो रेंडरिंग एंड प्लेबैक। अब ये आपके पास किसी किसी के पास शायद ये वाली चीज़ ना आ रही हो, ये देखें यहाँ लिखा हुआ है Mercury playback engine GPU acceleration, bracket में क्यूडा लिखा हुआ है। आ, ये ग्राफिक कार्ड का ही रेंडरर है और आ, कहने का मकसद ये कि थोड़ी सी आपको एक्सेलरेशन दे रहा होता है। अगर ये नहीं आ रहा होगा तो फिर आपके पास normal Mercury playback engine software only, सही है। तो वो काम जो ग्राफिक कार्ड हार्डवेयर के थ्रू कर रहा होता है, आपका premiere सॉफ्टवेयर के थ्रू करने की कोशिश करेगा। एंड ऑफकोर्स सॉफ्टवेयर हमेशा हार्डवेयर से स्लो होता है, ठीक है। तो ये अगर नहीं है तो कोई मसला नहीं है, दैट्स टोटली फाइन। नीचे आ जाएं तो आपको आपके पास ये पूछ रहा है कि video and display format. Display format क्या है, टाइम कोड है, फीट फ्रेम्स वगैरह वगैरह। टाइम कोड क्या होता है, मैंने जैसे कहा कि अगली क्लास में हम थोड़ा सा टेक्निकलिटीज़ को देखेंगे, जिसमें थ्योरी ही होगी ज़्यादातर, कि इसमें हम वीडियो क्या होती है और उसका फ्रेम रेट वगैरह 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 क्या होता है, तो उसमें टाइम कोड वगैरह भी आप लोगों को डेफिनेटली बताऊँगा। देन यहाँ ऑडियो है, audio samples, samples and capture. Now ये हमें ऐसे ज़रूरत नहीं पड़ेगी बिकॉज हम कोई कैप्चर नहीं करने वाले। कैप्चर क्या होता है कि अगर आप कोई डीवी कैमरा है, राइट, और टेप वाला या कोई और डिवाइस है जिसके थ्रू आपने शूट किया है और कैप्चर कर रहे हैं। कैप्चर से मुराद आप डायरेक्टली आपके पास एक डैक लगा हुआ होता है, डिजिटल टू एनालॉग कन्वर्टर या एनालॉग टू डिजिटल कन्वर्टर होता है, और उसके थ्रू हम अपने कंप्यूटर में एनालॉग वीडियो को डिजिटल में कन्वर्ट कर रहे हो। तो बहरहाल वी डोंट नीड दिस, हमें इसकी ज़रूरत नहीं है, इसको एज इट इज़ रहने दें एंड दैट्स इट, इसको ओके कर दें, ठीक है। जैसे ही आप ओके करेंगे आपके सामने जो एक्चुअली फर्स्ट ऑप्शन आएगा, मतलब फर्स्ट जो interface आएगा वो कुछ इस तरह का आएगा। आ, यहाँ पे आपको डिफरेंट बॉक्सेस जो दिख रहे हैं, इसको देख करके स्टार्टिंग में तो बहुत सारे लोगों को झटका लगता है कि यार ये क्या चीज़ आ गई, इतना सारा कॉम्प्लेक्स क्यों है। वेल, इतना कॉम्प्लेक्स नहीं है। सिंपली अगर देखा जाए तो इसमें कुछ जो आपके सामने बॉक्सेस हैं, इन सब बॉक्सेस में कुछ ना कुछ पर्टिकुलर टास्क परफॉर्म हो रहे होंगे। सो फर्स्ट ऑफ ऑल यहाँ पर अगर आप देखें तो this is your project window, और प्रोजेक्ट विंडो <clears throat> जो है इसमें आप समझ लें कि अपना टोटल फुटेज वगैरह इंपोर्ट करके यहाँ पर रखते हैं। मतलब फुटेज से मुराद वो तमाम तर videos या इमेजेस या ऑडियो फाइल्स या जो भी चीज़ आपने डालनी है वो आप यहाँ पर इंपोर्ट करते हैं। इंपोर्ट करने का तरीक़ाकार बड़ा सिंपल सा है, सिंपली यहाँ पे डबल क्लिक करें एंड यहाँ से आप अपनी कोई भी वीडियो सेलेक्ट करके ओपन कर सकते हैं।
सो, जैसे ही आप सेलेक्ट करके ओपन करेंगे ये इंपोर्ट करेगा और ये यहाँ पर आ जाएगी, राइट। एंड इसको आप बहरहाल प्रीव्यू भी कर सकते हैं। अब जैसे यहाँ ऊपर आपके पास एक सोर्स क्लिप आ रहा है, इसको डबल क्लिक करेंगे तो आपको वो वीडियो यहाँ पर प्ले करके दिखा देगा। नाउ आप चाहें तो यहीं से प्ले करके चेक कर सकते हैं। एंड ये मेरी वही लास्ट वाली वीडियो की फुटेज है। एंड सो ये कैमरे वाला रिजल्ट है, राइट। नाउ <clears throat> इसके अलावा ये अब आपको समझ में आ गया कि this is the source window. Source window में ये होता है कि हम समटाइम्स अगर थोड़ा सा हिस्सा चाह रहे हैं तो वो डायरेक्टली यहीं से एडिट करके हम निकाल सकते हैं। अब इतनी बड़ी वीडियो में से हमें सिर्फ इतना सा हिस्सा चाहिए था, हम सिंपली ड्रैग करके यहाँ ला सकते हैं। This is your timeline. Now timeline क्या चीज़ होती है जिसमें आपको तमाम तर वीडियो के पूरी सीक्वेंस दिख रही होती है, ठीक है। इस वक्त करंटली कोई सीक्वेंस नहीं बनी हुई, सही है। हम न्यू सीक्वेंस भी बना सकते हैं, सही है। अभी हम कोई नई सीक्वेंस नहीं बना रहे हैं। हम मैं इस वक्त ये समझ लें, मैं आपको सिर्फ एक इंट्रोडक्शन दे रहा हूँ premiere का। एंड देन ये है आपका प्रोग्राम विंडो। प्रोग्राम विंडो में आपको जो आप फाइनल एडिट कर रहे होते हो उसका फाइनल रिजल्ट यहाँ दिख रहा होता है। सो मैं अगर आपको अपना यही वाला प्रोजेक्ट ओपन करके दिखा दूँ तो आपको बहुत अच्छे से समझ में आ जाएगा। जैसे ये आइसोमेट्रिक वाली क्लास थी, इसको मैं ओपन कर रहा हूँ। अब देखें ये तमाम तर नीचे videos और इमेजेस हैं और ऑडियो फाइल्स हैं, ये तमाम तर वो सारी चीज़ें हैं जो कि मैं यूज़ कर रहा हूँ। अगर आप चाहें तो थंबनेल व्यू में भी देख सकते हैं। ये देखें ये हमारी वो लास्ट स्क्रीन जो आ रही होती है। एंड कई मरतबा मैं अपना लोगो ऐड कर रहा होता हूँ, तो ये मेरे हर प्रोजेक्ट में होता है। आ, पीछे जो एक आपकी अगर आप देखें तो ये वाली इमेज आ रही होती है videos में। एंड अगर आप यहाँ देखें तो ये आपकी तमाम तर सीक्वेंस बनी हुई है। और ये तमाम विंडोज़ जो हैं इनको आप एडजस्ट कर सकते हैं, आप जिस तरह से अपने चाहें। सीधे इसको मैं अगर बड़ा करके देखना चाह रहा हूँ तो हो सकता है। एंड यहाँ अगर आप देखें टाइमलाइन पे तो आपके पास कुछ ट्रैक्स दिए हुए हैं ना। ट्रैक्स में ये ऊपर वाले सारे वीडियो के ट्रैक्स हैं और ये नीचे वाले सारे ऑडियो के ट्रैक्स हैं। सो अगर मैं इसको चला के दिखा दूँ आपको, ये आप लोगों ने वीडियो मेरी देखी होगी आइसोमेट्रिक वाली। एंड सिंपली हम यूजुअली प्ले पॉज के लिए स्पेस बार यूज़ कर रहे होते हैं। सो इसको मैं यहाँ से प्ले कर रहा हूँ।
इस बार ज़रूर मुझे 2000 लाइक्स चाहिए, लाजमी चाहिए, प्लीज़ दे दो यार। अस्सलाम वालेकुम, welcome to GFX mentor. मैं आपका
सो, यहाँ पर मैं रोक करके एक छोटी सी चीज़ दिखा रहा हूँ। देखें इस वक्त मैं आप लोगों को कोई भी चीज़ करना नहीं सिखा रहा हूँ, मैं सिर्फ एक इंट्रोडक्शन दिखा रहा हूँ ताकि आप फेमिलियर हो जाएं कि हमें क्या चीज़ें किस तरह से दिख रही होती हैं। सो ये जो ब्लैक एंड वाइट वाली वीडियो थी वो ये रही, यहाँ से लेके यहाँ तक। और उसके बाद जैसे ही मैंने कहा कि आइए स्टार्ट करते हैं, सॉरी ये ब्लैक एंड वाइट वाली वीडियो थी, और उसके बाद यहाँ से एक्चुअली मेरी वीडियो शुरू हुई है।
अस्सलाम वालेकुम, welcome to
और इसमें ये जो है मेरी वीडियो है, ये वाला वो लोअर थर्ड है जब मेरा नाम लिखा हुआ आएगा।
अस्सलाम वालेकुम, welcome to GFX मैं आपका टीचर इमरान।
सो हम चाहें तो जब चाहें जिस ट्रैक को हाइड कर सकते हैं यहाँ से, ये आई दी हुई। जस्ट लाइक Photoshop Illustrator में आप लोगों ने लेयर्स देखी होंगी, उसी तरह से लेयर्स चल रही हैं। ये ऑडियो चल रहा है, सही है। एंड जैसे ही आइए स्टार्ट करते हैं, चला, उसके बाद यहाँ से मेरा इंट्रो शुरू हो गया और ये इंट्रो वीडियो बना के रखा हुआ है, यहाँ इसका इंट्रो का ऑडियो चल रहा है। सो, अब ये ऑलराइट वेलकम बैक वाली वीडियो यहाँ से शुरू हो गई एंड सो ऑन। ये इस तरह से सारी चीज़ें चलते चलते अगर मैं आगे बढ़ जाऊँ तो अब यहाँ पर आपको ये वाली जो वीडियो दिख रही है, ये वो वीडियो है जो कि मेरा स्क्रीन कैप्चर चल रहा था। सीधे से अगर मैं इसको हाइड कर दूँ तो स्क्रीन कैप्चर गायब। ये वाला एक खाली इमेज है जो ओवरले आपको दिख रहा है। मैं इसको ज़रा जूम करके दिखा दूँ। ये illustrator tutorial जो कि गलत डला हुआ था, मैंने इनफैक्ट उस वीडियो में कमेंट पिन किया हुआ है कि मैंने ये इमेज चेंज करना भूल गया था। सो, ये सिंपली एक इमेज है एंड uh, अगर देखा जाए तो नेविगेटर विंडो के ऊपर, नेविगेटर पैनल के ऊपर मैं अपनी वीडियो रख रहा था। वीडियो ये वही है जो आपकी लाइक फुल स्क्रीन होती थी, इसको सिंपली रिसाइज करके इस जगह पे एडजस्ट किया हुआ है। बहुत सारे लोग मुझसे पूछते रहते हैं कि सर ये कैसे किया। आ, सब करेंगे इंशाल्लाह, थोड़ा सा आगे बढ़ने दें, फिर आ, आप लोगों को साथ साथ ये सारी चीज़ें भी बताता रहूँगा। सो दैट्स इट। आज की क्लास के लिए मैं इसको इतना ही रखना चाहूँगा। हाँ, एक और चीज़ के यहाँ पर आपके पास ये एक ऑडियो का सैम्पल्स आपको शो हो रहे होते हैं, लाइक विजुअलाइजेशन चल रही होती है। एंड uh, इसके अलावा आपके पास यहाँ पे लाइक मैं इस वक्त Premiere Pro CC 2018 यूज़ कर रहा हूँ, 17 से अब तक ये इन्होंने कंटिन्यू किया हुआ है। यहाँ पर कुछ वर्ड्स जो लिखे हुए आ रहे हैं, दीज आर वर्क स्पेसेस। अगर ये ना आ रहे हों कोई मसला नहीं है, आपके पास यहाँ विंडो में वर्क स्पेसेस फिर भी आ रहे होते हैं। तो आ, आप अपना कस्टमाइज वर्क स्पेस भी बना सकते हैं। फॉर एग्जांपल जैसे ये इमरान एडिट यहाँ लिखा हुआ है, मैंने अपना कस्टमाइज वर्क स्पेस बनाया हुआ है, मैं इस पर एडिट कर रहा हूँ। अगर मैं कलर करेक्शन कर रहा हूँ तो मैं इस पर आ जाता हूँ। ये बहुत आसानी से आपको कलर करेक्शन के ऑप्शंस दे रहा होता है and this is quite amazing. अगर ऑडियो का कुछ काम कर रहा हूँ तो फिर मैं ऑडियो पे आ जाऊँगा एंड इस तरह से ये डिफरेंट वर्क स्पेसेस आप अपने एडजस्ट कर सकते हैं, आप अपने कस्टमाइज वर्क स्पेसेस भी बना सकते हैं। सो दैट्स इट। आज की क्लास के लिए मैं इसको इतना ही रखूँगा। आई होप आप लोगों को कुछ तैयारी के लिए uh, मैंने मटेरियल बता दिया है कि क्या आपके लिए वाकई premiere सीखना अच्छा है, ज़रूरी है, नहीं है। आ, ये डिसीजन आपका है, मैं सिखाने के लिए बैठा हुआ हूँ, सीख ज़रूर लें। आ, इस पे मास्टर बनना है या नहीं ये आपका अपना डिसीजन होगा फ्यूचर में जाके, अभी नहीं। सो आई होप आप लोगों को ये क्लास पसंद आई होगी। अगर पसंद आई तो प्लीज़ लाइक करें और अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। Thank you.